मुझे ऐसा लगता है कि मैं डर, गुसे, जलन, इन सब चीजों से भरा हुआ हूँ. मैं इनके पार कैसे जाओं और इस जीवन को उसकी सम्पूर्णता में कैसे जानूं? आपको इन सब चीजों के परे नहीं जाना है. आपको बस इनहें बनाना बंद कर देना है. आपका डर, आपका गुसा, ये सब उस मन की उपज हैं, जिसके बागडोर आपके हाथों में नहीं है. आपका मन आनंद पैदा कर सकता है, आपका मन डर पैदा कर सकता है, आपका मन चिंता पैदा कर सकता है, घबराहट, शांती, पीड़ा, परमानंद, ये कुछ भी पैदा कर सकता है. ये वो चीज़े बना रहा है जो आप नहीं चाहते हैं. सिर्विस लिए क्योंकि आपको इसे संभालना नहीं आता है किसी को अपने डर को संभालने की कोई जरूरत नहीं है या गुस्से को या जो भी हो नहीं किसी को भी खुशी या शान्ती या आनंद या पर्मानंद की तलाश करने की जरूरत है कोई ज़रुरत नहीं है आपको बस इतना करना है कि आपका कुछ समय देना है आपको साधना करनी होगी ताकि ये पता लग सके कि इसका कीबोर्ट कहा है इस बैतरीन कंप्यूटर का जो आपके सिर में लोड किया गया है आपको पता नहीं है कि कीबोर्ट कहा है इसलिए आप सारे गलत बटन दबाए जा रहे हैं इसलिए हर तरह की चीज़े हो रही है तो या तो आप इस मन को एक चमतकार बना सकते हैं या फिर आप इसे दुख पैदा करने वाली मशीन बना सकते हैं तो दुख जो गुसे और डर के रूप में है आपको उसके बारे में कुछ नहीं करना है आपको बस प्रोड़क्शन लाइन बंद करनी है ना कि प्रोड़क्शन को आपको बस प्रोड़क्शन लाइन रोग देनी है और एक दूसरा प्रोड़क बनाना है आप ये पक्का करें कि इसमें से खुशी निकल कर आए, आनन निकल कर आए, क्योंकि वही मन इन चीजों के लिए भी सक्षम है, कभी कबार ही, आप खुश होते हैं, कभी कबार, एक नौजवान इस तरह है, तो ये जॉय भी पैदा कर सकता है, तो आपको बस जे हमेशा यहां होता है, आप कंप्यूटर जानते हैं न, ये यहां होता है, अगर आप ऐसे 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 करेंगे, तो दुख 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 और अगर एक ही बटन दबा के रखेंगे, दुख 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 ये बढ़ता जाएगा, आपको ये आना चाहिए, कि अपने हाथ हटा कर कैसे रखें, कीबोर्ड से, और वही दबाएं, जो आप चाहते हैं, अभी आपको पता ही नहीं क्या कहा हैं, बस दबाए जा रहे हैं, अगर आप ठीक से सोच नहीं सकते, नहीं ये वहाँ नहीं है, गलत बटन, ऐसे ही न, ऐसे काम नहीं होता, अगर ऐसे करने से काम बन जाता तो, ऐसे ही करते हैं, आपके शरीर को संभालने के लिए साधना होती है, आपके मन को संभालने के लिए, आपकी उरजाओं को संभालने के लिए, हर उस चीज को जो आप हैं, उसे संभालने के बजाए, आप एक बड़िया प्रॉडक्ट चाह रहे हैं, इस तरह से ये नहीं होगा, जीवन कभी भी ऐसे काम नहीं करता, किसी के लिए भी नहीं, कभी भी, कोई चीज किसी के लिए कारगर नहीं हुई है अगर उसमें सब कुछ गलत किया हो, जब तक आप सही चीजें नहीं करेंगे, आपके साथ सही चीजें बिल्कुल भी नहीं होगी.